दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं How to update Windows 10 Windows 10 को update कैसे कर सकते हैं अपने laptop में या फिर computer में इसके बारे में चर्चा करेंगे Laptop में Windows 10 कैसे update करते हैं तो इसके लिए आप इस video को पूरा जहां से देखिए क्योंकि सबसे पहले हम यहाँ पर अपने laptop में Windows 10 की update वाली जो service है उसको start करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर type करना होगा run command तो यहाँ पर आकर आपको search करना है are you and run उसके बाद से यहाँ पर आपको run app में जाएगा इसको open कर लेना है open करने के बाद आपको यहाँ पर type करना है serv is services.msc और यहाँ पर आपकर करना है ok यह से आप यहाँ पर ok करते हैं तो आपके सामने screen पर एक अलग से services की menu की list आ जाएगी जिसमें आपको windows की service को देखना है तो यहाँ पर सबसे पहले करना क्या है आपको नीचे की साइट में हम इसको इस्ट्रों करते जाएंगे और सबसे नीचे जाएंगे तो हमें window update की जो service है वो हमें मिल जाएगी यहाँ पर देखिए हमने देखा यहाँ पर window update का यहाँ पर option दिया गया है यह जो service है इसको मिल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसके बारे में जनकारी आ जाएगी कि यह जो हमारी window update service है वो start है कि stop है अगर आपके laptop में window update की service start है इसका मतलब यह है कि आप अपने laptop को update कर सकते हैं यानि कि अपने laptop में window 10 update कर सकते हैं यजी आपके laptop में window 10 की update वाली service है वो stop है इसका मतलब यह है कि आप अपने laptop में window 10 update कर सकते हैं यजी आप इसे update करना चाहते हैं Simply आपको यहाँ पर आना है और इसको यहाँ पर stop कर देना है यहाँ पर शीम्पर देना है start , तो आपके laptop में windows update की service की start हो जाजएगी, उसके बाद आपको यहां पर apply करना है, उसके बाद आपको Och करना है, यह काम हो गया याणि कि हमारे laptop में Windows Update की service की, वो start कर दी काड़ गई है ύंद यहां पर इसको कर देगे, उसके बाद हम आएंगे, यहां पर यहां पर window की start button पर click करना है और यहां पर यह जो setting है इस setting पर click कर लेना है जैसे आप setting पर click करते हैं तो आपके laptop में जो अपनी setting होगी windows की वो open हो जाएगी अब यहां पर जैसे यह दिखे window 10 का यह कुछ interface है यहां पर निचे की side में देखेंगे तो update and security का option दिया गया है साथ ही आपको यहां पर दिखाई देगा window update तो यहां पर आपको simply update and security वाले option पर click कर लेना है जैसे आप इसको click करते हैं तो आपके laptop में window update का option open हो जाएगा यानि कि यहां पर update वाला जो page है वो open हो जाएगा तो अब आप लोग अपने laptop में windows को update रना चाहते हैं यानि window 10 को update रना चाहते हैं तो simply यहां पर check for update की करेंगे simply इस पर check for update करने के बाद जो भी हमारे laptop में नया window 10 का update आया होगा वो यहां पर हमें store हो जाएगा लेकिन आपको यहां पर दो चीज का धियान रखना है एक तो अपके laptop में internet पहले से connect होना चाहिए और उसमें प्रियाप की data होना चाहिए दूसरा यह है कि आपके laptop का जो plug है यानि कि चार्जर है वो connect करके power में लगा कर रखिएगा यह नहीं कि स्री बैटरी पर आप अपने दे आपर वानदर ठाजे कर देखा रहा है इसमें घबराने की दिखना है यह जो दिखाता ही हमारा जो network है जो internet है वो दिखाता है कि हमारा इंटरनेट की speed है वह धोड़ी से slow है इसलिए यहां पर पर स्टानिंग 0% गता रहा है वैसे सबसे जारा दिक्कत तो होती है जब आपके laptop में यहाँ पर update install pending बताएं लेकि यहाँ पर installing 0% बता रहा इसका माद पोई दिक्कत नहीं है आप इसको थोड़ा सा रखेंगे अपने laptop को तो आपके laptop में जो गुंडो 10 का update है वो पूरी तरीके से अच्छे से download और restore हो जाए मिनट ठीक है PM यानि की साम का समय है यहाँ दस बच कर 26 पर अपने laptop में जो विंडो 10 operating system है उसको update कर दिया